तो हाँ जी बच्चों, तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन मैंने क्या बताया था आपको? पहला क्वेश्चन बताया, a virtual erect and magnified image of an object is to be produced with concave mirror of focal length 12 centimetre. Object may be placed at a distance of, मतलब बच्चों अभी हमने देखा कि कनकेव मिरर का एक केस बताता हूं मैं आपको, कनकेव मिरर का एक केस बताता हूं। ये है पी पोल, ये है फोकस, ये है सेंटर ऑफ कर्वेचर। एक बात याद रखना, जब भी पी और एफ के बीच में ऑब्जेक्ट होगा तो भाई ये रे गई, रे टकरा के कहां से जाएगी? फोकस से जाएगी। उसके बाद एक रे जाएगी सी से, सी से, और टकरा के आपको पता है इसी से वापस। फिर जब ये पीछे जाएगी तो सिर्फ ये वहीं पे ही मिल सकती है। A dash B dash, A dash B dash, किसका? ए और बी। ऑब्जेक्ट है ए बी और इमेज क्या है? ए डैश बी डैश। प्यारे बच्चों मैंने देखा कि यहां से यहां तक इसकी क्या है इमेज भाई बड़ी बन गई, तो यानी कैसी बनी? एक तो मिरर के पीछे बनी है तो इसका मतलब वर्चुअल बनेगी, और वर्चुअल बनी है तो इरेक्ट बनेगी, और हमने क्या देखा ऑब्जेक्ट से बड़ी बनी है तो इसका मतलब मैग्नीफाइड भी बनेगी, मैग्नीफाइड भी बनेगी। अच्छा, अब ये तीनों कंडीशन इस क्वेश्चन की सेटिस्फाई तो इसने कर दी। अगली बात कह रहा है कि अगर फोकल लेंथ 12 सेंटीमीटर है, ये अगर 12 है तो बताइए ऑब्जेक्ट कहां प्लेस होगा? 10 सेंटीमीटर पे, 15 पे, 24 पे, 48 पे। तो बच्चों देखो, अगर मैं 48 सेंटीमीटर देखूं तो 12 से आगे निकल जाता, यहां आ जाएगा। तो यहां, और मैंने क्या बताया, ये कंडीशन तभी सेटिस्फाई होगी जब वैल्यू P और F की, यानी ऑब्जेक्ट P और F के बीच में होगा, बीच में कहीं पर भी, ये जरूरी नहीं है कि 12 है तो 6 पे होना चाहिए, बीच में कहीं पर भी। तो भाई ऐसी वैल्यू देखनी होगी हमें जो 12 से छोटी होगी, तो 12 से छोटी एक ही वैल्यू है 10, तो मतलब ऑप्शन ए इसका आंसर होगा। ठीक है, next second, a uniform magnetic field exists in the plane of paper pointing from left to right as shown in the figure. In the field an electron and a proton move as shown. The electron and proton experience. हाँ जी, याद रखना बच्चों, आपको याद, मैं, मैंने पहले ही बता रखा है इलेक्ट्रिसिटी के वो मैग्नेटिक फील्ड के, कि अगर यह मैग्नेटिक फील्ड है तो करंट हमेशा फोर्स कब एक्सर्ट करेगा, करंट के साथ फोर्स कब एक्सर्ट होगा, जब ये दोनों 90 डिग्री पे होंगे। जब ये दोनों किस पे होंगे, 90 डिग्री पर होंगे। और जब बच्चों ये दोनों 90 डिग्री पे होंगे तो मैक्सिमम फोर्स एक्सर्ट करेंगे। क्या करेंगे, मैक्सिमम फोर्स एक्सर्ट करेंगे। और जब बच्चों ये मैक्सिमम फोर्स एक्सर्ट करेंगे तो इसका मतलब क्या हुआ कि फोर्स किस तरफ लगेगा, फोर्स बच्चों दोनों तरफ लगता है, करंट के हिसाब से भी और मैग्नेटिक फील्ड के हिसाब से भी। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें Force both pointing into plane paper, मतलब हमें जो फोर्स पता चलेगा वो चाहे हम इधर डाउनवर्ड की तरफ करें चाहे अपवर्ड की तरफ करें, फोर्स हमें दोनों पे करेगा। क्यों? क्योंकि हमें सिर्फ और सिर्फ किससे मतलब है, एंगल से। किसमें मतलब है, एंगल पे। तो दोनों तरफ पॉइंटिंग अगर रहे, चाहे पॉइंटिंग डाउनवर्ड की तरफ रहे चाहे पॉइंटिंग अपवर्ड की तरफ रहे, फोर्स हमेशा दोनों पे एक्सर्ट होगा। चलिए, तो इसका ऑप्शन होगा ए। ठीक है, चलिए, हाँ जी, अब आता है question number 3, resistivity of a given conductor depends on. देखो मैंने बता रखा है रेसिस्टिविटी किस किस पे डिपेंड करती है, चार बातों पे, length of conductor, area of conductor, nature of conductor, temperature of conductor. तो लेंथ ऑफ कंडक्टर दिया हुआ है, length as well as cross section दिया हुआ है, मटेरियल दिया हुआ है और दिया हुआ है material of conductor and temperature. तो भाई क्या है, हम्म, देखो रेसिस्टिविटी असल में अगर मैं आपको असली बात बताऊं तो इन सब पे डिपेंड तो करती है, लेकिन सबसे मेन रीजन पता है किसका होता है? याद रखना, अगर आपसे सबसे मेन रीजन पूछ ले कोई रेसिस्टिविटी का कि किस पे डिपेंड करती है, तो याद रखना नेचर पे करती है, नेचर ऑफ मटेरियल पे, हमेशा याद रखना। ये लेंथ पे करती है मानता हूं, ठीक है, लेंथ पे करती है मानता हूं, एरिया पे भी करती है मानता हूं, टेम्परेचर पे भी करता है मानता हूं, लेकिन अगर दो मेटल अलग अलग हैं तो फिर नेचर ही बदल जाएगा। अगर मैं कह दूं भाई एक आपके पास कॉपर है, एक आपके पास सिल्वर है, अब बता दो किसका भाई किनका नेचर बेस्ट है, तो भाई सिल्वर का ऑब्वियस सी बात है उस पर रेसिस्ट फ्री होता है, ठीक है। और अगर मैं कह दूं कि थोड़ा अच्छा, मतलब डोमेस्टिक वायरिंग के लिए कौन अच्छा है, तो आप बोलोगे कॉपर, क्यों? क्योंकि उसमें थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस होता है। तो इसका मतलब हमने ये देखा कि नेचर के अकॉर्डिंग ही मटेरियल टेस्ट किया जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा D, material of conductor. Fourth है heating of ferrous sulphate of produce ferric oxide and oxide of sulphur an example of. हाँ जी देखो कह रहा है heating of ferrous sulphate, ferrous sulphate, ferrous sulphate क्या होता है, F E S O four होता है। उसके बाद कह रहा है टू प्रोड्यूस फेरिक ऑक्साइड, हाँ इसको मैंने हीट किया, आपको पता है हीट ये, अ, thermal decomposition reaction, F E two O three plus S O two plus S O three, याद है, ये पढ़ाया था मैंने, ठीक है। आगे कह रहा है कि बताओ ये कौन सा रिएक्शन है, तो भाई डीकंपोजिशन रिएक्शन है। कौन सा रिएक्शन है, डीकंपोजिशन रिएक्शन। आगे कह रहा है which of the following is a weak acid, acetic acid, hydrochloric acid, nitric acid, sulphuric acid. तो एसिटिक एसिड, इसमें कुछ नया तो था ही नहीं। The property related to metal are, हाँ जी मेटल की प्रॉपर्टी कौन सी है, गुड कंडक्टर ऑफ हीट, हाँ जी है।
Good conductor of electricity, हाँ जी है। मेलिएबल, हाँ जी है। All of the above, all of the above answer. अगला कह रहे कीटोन का फंक्शनल ग्रुप क्या होता है? तो ये तो यार बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, कीटोन का फंक्शनल ग्रुप ये होता है, कीटोन का फंक्शनल ग्रुप यानी bond C double bond O bond. तो ये ऐसा कोई है? हाँ जी ऐसा है हमारे किसमें, बी में, बी ऑप्शन है इसका। अगला, the pH of water sample collected from a river, एक नदी से पानी का पीएच निकाला गया, was found to be acidic, और नदी का पानी निकला acidic in the range of 3.5 to 4.5, 3.5 to 4.5, ये रिवर का पानी था बच्चों। आगे बोला गया on the bank of river, लेकिन नदी के किनारे से जब हमने पानी निकाला, ठीक है, influent into the river, the influent of which one of the following factory is most likely cause the lowering the pH paper. हाँ जी चलो, कह रहा है कि भाई इन नदी के जो अंदर पानी है, यानी पानी जो है वो उसका फैक्ट्रियों का पानी जा रहा है, तो बताइए कि क्या कंडीशन हो सकती है। पहला, सोप एंड डिटर्जेंट फैक्ट्री, ये क्या इसकी वजह से एसिडिक हुआ है? नहीं भाई, सोप और डिटर्जेंट की वजह से पानी बेसिक होएगा। अगला, लेड बैटरी मैन्युफैक्चर फैक्ट्री, बस आंसर यही है। अरे भाई लेड जो होता है वो क्या है, हमारा लेड बैटरी वगैरह जो है ये एसिड की वजह से क्रिएट होता है। अगर आपने गंगा जल फिल्म देखी होगी, याद है, अगर आप लोगों ने गंगा जल फिल्म देखी होगी तो उसमें देखते हो बैटरी के अंदर बहुत सारा एसिड होता है, उसी को वो लोग गंगा जल बोलते हैं। तो याद रखना वो लेड बैटरी होती है जिसके अंदर बहुत सारा एसिड भरा होता है। ठीक है बच्चों, तो बी। अच्छा इसमें एक ऑप्शन अल्कोहल भी है, वो मत समझ लेना, क्योंकि हमने सेकंड चैप्टर में पढ़ा है कि अल्कोहल जो होता है वो नेचर वाइज शो करता है अपने आप को एसिडिक, लेकिन होता नहीं है। चलिए, depletion of ozone mainly due to, तो भाई आपको पता है डिप्लेशन किसकी वजह से होता है, क्लोरोफ्लोरो गैस, सीएफसी गैस। अगला, अगला ये why are are मैंने आपको पढ़ा दिया है। हाँ जी, अगला filling the blank, speed of light in diamond is क्या होगा भाई, जीरो, यानी कि जीरो तो नहीं कहेंगे लेकिन मिनिमम, ठीक है, बहुत कम, ठीक है। और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, मैक्सिमम, यानी 2.2, ठीक है। Metal like aluminium, iron, zinc reacts with dash to form metal oxide and hydrogen, तो क्या है भाई जल्दी बता दो, स्टीम, किसके, स्टीम, स्टीम के साथ रिएक्शन करके क्या बनाते हैं ये लोग, मेटल ऑक्साइड बनाते हैं और हाइड्रोजन बनाते हैं। लेकिन मान लीजिए गर्म पानी और ठंडे पानी से बनाएँगे तो क्या बनाएँगे, हाइड्रोक्साइड। ये ध्यान रखना, स्टीम से ऑक्साइड बनाते हैं और ठंडे और गर्म पानी से हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, याद रखना बच्चों। मेटल, मेटल हॉट या कोल्ड वाटर के साथ मेटल हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, metal hydroxide, metal hydroxide बनाते हैं। जबकि मेटल स्टीम के साथ, स्टीम मतलब पानी के भाप के साथ मेटल ऑक्साइड बनाते हैं। इस बात का ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देख लो पेपर में आया हुआ है, ठीक है। इसके नोट्स मैं प्रोवाइड करवा दूँगा आज आप लोगों को, सॉरी शायद मैंने थर्ड चैप्टर के नोट्स आप लोगों को प्रोवाइड करा दिए हैं, पढ़ के देखना उसमें सब है। हाँ जी, आगे आता है valency is given by the number of electron present in the valence shell is outermost shell. True भाई, सही बात है ये, ठीक है। ये सब तो बेकार की चीज है, हटाओ हटाओ हटाओ। हाँ जी, अब आता है write the formula of ethene. भाई इथीन का फॉर्मूला लिखो। अरे इथीन, ये देखो क्या है, इथ ईन, ईन लग गया है तो डबल बॉन्ड वाला होगा, मतलब डबल बॉन्ड मतलब क्या भाई, डबल हाइड्रोजन जो होगा वो कार्बन का डबल होगा। अरे इथ है तो इथ का मतलब होता है टू, तो यानी कि सी एन कितना होगा टू, और ये टू टू जा फोर, तो आंसर क्या हो गया C two H four, C two H four. फिर से समझो, ईन का मतलब हाइड्रोजन कार्बन का डबल होगा, इथ का मतलब दो, यानी एन की जगह पे दो, तो ये दो, टू टू जा फोर। आगे name two industry based on the forest produce. हाँ भाई फॉरेस्ट प्रोड्यूस की वजह से तो फर्नीचर है, पेपर है, बहुत सारे हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं क्या है। हाँ जी, अब एक न्यूमेरिकल है तो न्यूमेरिकल करा देते हैं आपको, न्यूमेरिकल कर लेते हैं, न्यूमेरिकल करते हैं। कह रहा है एक 10 सेंटीमीटर टॉल ऑब्जेक्ट है, ठीक है जी। ऑब्जेक्ट को मैंने बताया था एच ओ बोलते हैं और ये ऑलवेज पॉजिटिव होता है। अब कह रहा है place perpendicular to the principal axis of convex lens. Lens कौन सा है, कन्वेक्स है, और कह रहा है इसकी फोकल लेंथ है 12। अब याद रखना कन्वेक्स लेंस की फोकल हमेशा प्लस में होती है, हमेशा किसमें होती है, प्लस में। और कह रहा है distance of object from the lens, और आपको पता है ये यू डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट हमेशा नेगेटिव होता है, ये दे रखा आपको 18। तो कह रहा है find the nature of position, image and size. चलो भाई, तो वी निकालना है हमें पहले, सबसे पहले हमें वी निकालना है, फिर एच आई इमेज की हाइट निकालनी है, फिर बाकी इसका नेचर बताना है। तो नेचर वेचर तो बताते रहेंगे, पहले वी निकालो। फॉर्मूला होता है one upon F, one upon V minus one upon U, ठीक है। तो वन अपॉन एफ मतलब बारह, वी कितना है नहीं पता, यू कितना है माइनस अठारह, माइनस माइनस प्लस का अठारह, उठा के इधर ले आओ, हाँ जी, 18 और 12 का एलसीएम क्या होता है? 36। 12 से 36 को कैंसिल करेंगे 3 और 3 वन जा 3। 18 को 36, 36 को 18 से कैंसिल करेंगे 2, 2 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे 2, तो 3 में से 2 गया 1 अपॉन 36, 1 अपॉन वी, पलट देंगे तो क्या आ जाएगा बच्चों? V is equal to 36, यानी कि बच्चों पोजीशन क्या आई, इमेज बनेगी 36 सेंटीमीटर दूर। कितनी दूर बनेगी? 36 सेंटीमीटर दूर बनेगी। और जब भी v, याद रखना कन्वेक्स में जब भी v पॉजिटिव आएगा तो रियल एंड इन्वर्टेड बनेगा। जब भी v पॉजिटिव आएगा तो भाई नेचर क्या होगा? रियल एंड इन्वर्टेड। कैसा होगा? रियल एंड इन्वर्टेड। ठीक है जी, आगे कह रहा है, आगे कह रहा है अब इसका साइज बताओ। चलो ये भी निकाल लिया, अब साइज बताना है। हाँ जी, फॉर्मूला होता है V upon U H I minus H O. V कितना है जल्दी बता दो। V, V है आपके पास 36, U कितना है माइनस अठारह, एच आई कितना है नहीं पता, एच ओ कितना है 10। तो 18 टू जा 36 माइनस का 2 H I upon 10, 10 यहाँ डिवाइड कर रहा है, यहाँ आके मल्टीप्लाई माइनस ट्वेंटी, तो एच आई हाइट कितनी आई बच्चों माइनस ट्वेंटी, यानी कि 20 सेंटीमीटर। करो। चलिए बच्चों नोट हो गया क्या? चलिए अगला है क्वेश्चन है what are the solar cells explain. तो बच्चों आपको मैंने बता रखा है सोलर सेल्स क्या है। बच्चों ये सोलर सेल जो होता है ये आपका, हम्म, क्या था यार वो, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हम्म, ये सोलर सेल जो होता है ये एक सैंडविच टाइप का होता है, ठीक है, जिसके ऊपर की लेयर बेरियम, आ, आ, किसकी थी यार, हाँ बेरियम आर्सेनिक, और दूसरे की भाई क्या बेरियम, आ, फॉस्फेट टाइप की बनी हुई थी, और दोनों के दोनों, दोनों के दोनों एक दूसरे के ऊपर, अ, मतलब टिके हुए रहते हैं, जो अपने आप को सनलाइट से क्या कर लेते हैं, चार्ज कर लेते हैं। और बच्चों उसी के द्वारा वो क्या करते हैं, एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं इलेक्ट्रिसिटी फॉर्म में या किसी और अदर फॉर्म में। ये जैसे हम मान लो अपने वॉच में लगा लेते हैं, तो वॉच में लगा लेते हैं तो क्या होता है, वो इलेक्ट्रिसिटी फॉर्म जनरेट करती है उसके अंदर और घड़ी की सुई घूमना शुरू कर देती है। और जब बहुत सारे सोलर सेल को एक साथ, सोलर सेल को एक साथ कनेक्ट करते हैं, किसकी वायर से, चांदी की वायर से, सिल्वर की वायर से, तो समझ लीजिएगा उसे कहा जाता है सोलर पैनल। आजकल गाँव वगैरह में सोलर पैनल बहुत लगते हैं, एक देखते होगे छतरी जैसा लगा देते हैं चारों तरफ से और उस पर एक लाइट टिका देते हैं। वो धूप जब उस पर पड़ती है छतरी पे तो उस पर क्या लगा होता है, सोलर पैनल लगा होता है, वो चार्ज हो जाता है और फिर रात को लाइट जल जाती है। ठीक है बच्चों, आपको ये पढ़ना है। अगला है on heating blue colour powder of copper second nitrate. तो copper second nitrate, copper second nitrate मतलब होता है C U N O three twice. कैसे? सी यू का चार्ज प्लस टू, एन ओ का चार्ज, एन ओ थ्री का चार्ज माइनस वन, एक इसके नीचे, टू इसके नीचे। आगे कह रहा है in a boiling tube black copper oxide. अच्छा, इसको हीट किया गया, लो जी इसको हीट किया और हीट करने के बाद कह रहा है कि कॉपर ऑक्साइड बना, कॉपर ऑक्साइड बना, ठीक है जी। और क्या बना? और कह रहा है ब्राउन कलर की गैस निकली। भाई ब्राउन कलर की गैस NO2 होती है और साथ में क्या निकलेगी, जब NO2 निकलेगा तो ऑक्सीजन तो निकलेगा ही निकलेगा, ठीक है। तो कह रहा है इसे, अब कह रहा है identify the type of reaction. तो भाई कौन सा, थर्मल डीकम्पोजिशन रिएक्शन। कौन सा रिएक्शन है? Thermal decomposition reaction. आगे तो यानी ये कौन सा रिएक्शन है, पहला बोल रहा है thermal decomposition, thermal decomposition reaction मतलब हिंदी में ऊष्मीय वियोजन अभिक्रिया, ऊष्मीय वियोजन अभिक्रिया, ठीक है। अगला आगे कह रहा है राइट द बैलेंस, बैलेंस करना है तो ठीक है जी भाई, जिसके आगे कुछ नहीं होता उसके आगे दो लगाते हैं, तो कॉपर दो हो गया तो कॉपर दो कर दो। एन कितना हो गया, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर। अब ये फोर इससे ही मल्टीप्लाई करेगा और इससे ही मल्टीप्लाई करेगा, तो एन कितना हो गया फोर, एन यहाँ पे वन है फोर, ओ कितना हो गया फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो टू एट और टू, तो टू एट टू, तो ट्वेल्व हो गया बैलेंस। आगे क्या बोल रहे हैं, आगे कुछ बोल रहे हैं write the pH range aqueous solution of gas X. हाँ जी, गैस एक्स का यानी कि गैस एक्स मतलब क्या, NO2, ये हमारी गैस है, तो कह रहा है इसका पीएच क्या होगा। तो याद रखना बच्चों, NO2 जो होता है वो एक एसिडिक गैस, गैस होती है, एसिडिक गैस होती है। अब कहोगे सर हमें कैसे पता चलेगा, तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं है यार, दो बातें याद रखना, एक मेटल और एक नॉन मेटल, धातु और अधातु। अगर मेटल की गैस हो ही नहीं सकती, मेटल की गैस हो ही नहीं सकती, बात खत्म। जब भी गैस होती है किसकी होती है, नॉन मेटल की, और नॉन मेटल का नेचर कैसा होता है, एसिडिक होता है, और जब नॉन मेटल का नेचर एसिडिक तो इसकी गैस का नेचर भी कैसा, एसिडिक, खत्म।
इतना सा लिखना है। अब कह रहा है पीएच क्या हो सकता है, तो पीएच कह देना भाई, पीएच जीरो से लेके 6.9 के बीच में कुछ भी हो सकता है, जहरीली से जहरीली मतलब एसिडिक से एसिडिक और बिल्कुल करीब करीब बेसिक से बेसिक, कुछ भी हो सकता है। तो जीरो से लेके 6.9 के बीच में कुछ भी, क्योंकि एसिड क्या होता है, एसिड जीरो से लेके सात के बीच में होता है, लेकिन सात अगर हो गया, सात तो न्यूट्रल है, तो सात से पहले पहले, तो जीरो पॉइंट जीरो से लेके कहां तक, 6.9 के बीच में कहीं पर भी, ठीक है, नोट कर लो इसे। चलो बच्चों देखो जरा, आगे बोला जा रहा है आपसे कि वाइल डाइल्यूटिंग एन एसिड, एक एसिड को डाइल्यूट करना है, तो why it, why is it recommended that the acid should be added to water and not water to acid. हाँ जी, तो ऐसा क्यों बोला जाता है कि एसिड से ही वाटर में ऐड करना चाहिए, एसिड को वाटर में ऐड करना चाहिए ना कि वाटर को एसिड में। मैंने पहले ही बताया था, क्योंकि एसिड एक बहुत ही ज्यादा क्या होता है बच्चों, एक बहुत ज्यादा मतलब विस्फोटक, विस्फोटक मतलब क्या, एक बॉम्ब LIKE, अ, सब्सटेंस होता है जो वाटर में मिलते ही इतना फास्ट रिएक्शन करेगा कि हो सकता है वो ऊपर उछल जाए, विस्फोट कर दे, बॉम्ब, अ, कर दे, जिससे हमारे शरीर के हिस्से जल सकते हैं। इसलिए वाटर के अंदर एसिड को मिलाया जाता है, क्योंकि वाटर अमाउंट जब ज्यादा रहेगा और एसिड ड्रॉप वाइज रहेगा तो वो आराम से उसको क्या करता चला जाएगा, धीरे धीरे डिसॉल्व करता चला जाएगा, और वो क्या करेगा भाई, उसकी ज्यादा रिएक्शन फास्ट नहीं होगी। जब रिएक्शन फास्ट नहीं होगी तो भाई वो जल्दी उस, उसको मतलब क्या नहीं करेगा, आपको हार्म भी नहीं पहुंचाएगा। तो इसलिए वाटर के अंदर एसिड मिलाया जाता है। अगला, dry hydrogen, uh, hydrochloric acid gas does not change the colour. क्यों नहीं करता भाई? क्योंकि इसके लिए मैं बता चुका हूं, क्योंकि बच्चों ये आपको क्या देता है भाई, एक पहचान बताता है कि एसिड, एसिड जब भी अपने इफेक्ट दिखाएगा वो लिक्विड फॉर्म में, मतलब आपको वो हमेशा लिक्विड स्टेट में ही अपने कैरेक्टर को दिखा सकता है। गैसियस और सॉलिड स्टेट में कभी भी एसिड अपने स्टेट को, अ, रिप्रे-, ओ, सॉरी, अपने नेचर को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। ठीक है, क्योंकि मैंने बता दिया था कि H प्लस आयन होने से ही कुछ नहीं होता, H प्लस आयन होने से ही कुछ नहीं होता, उसमें हाइड्रोनियम आयन भी होना चाहिए, क्योंकि जब हाइड्रोनियम आयन होगा तो वो लिक्विड स्टेट के, ए, रीजन को क्या करता है, वेरीफाई करता है, और जब हाइड्रोनियम आयन होगा तभी वो उसको क्या बना के देगा, तभी वो उसको लिक्विड स्टेट देगा और नेचर रिप्रेजेंट करेगा। आगे कह रहा how is sodium hydroxide manufacturing in industry, तो बता ही दिया भाई कैसे करते हैं भाई, ये इलेक्ट्रिसिटी पास करके बताया था ना, क्लोर एल्कली प्रोसेस, ठीक है, पढ़ना उसे, name the process, chlor alkali process, है ना। आगे कह रहा है कि इनमें कौन सी गैस बाहर निकलती है, तो क्लोरीन गैस बाहर निकलती है, ठीक है। This gas react with the lime water to give compound Y. हाँ जी, क्लोरीन गैस को अगर किससे रिएक्शन करें, लाइम वाटर से, तो क्या देगा, ब्लीचिंग पाउडर। बताया था मैंने कि ब्लीचिंग पाउडर कैसे बनता है, लाइम वाटर को जब क्लोरीन गैस, अ, अ, शो करते हैं तो वो हमें ब्लीचिंग पाउडर देता है। आगे which is used as bleaching agent in the chemical industry, ठीक है। आइडेंटिफाई एक्स एंड वाई, तो एक्स कौन था, क्लोरीन गैस, वाई कौन था, bleaching powder. Write the chemical equation, तो ये तो मैंने आपको पहले ही करवा रखा है, तो ये आप कीजिएगा। आगे कह रहा what are the ampho-, amphoteric oxide, मैंने क्या बताया था, ऐसे ऑक्साइड्स जिनका nature acidic as well as basic दोनों हो। वैसे तो ऑक्स-, जै-, वैसे तो मेटल ऑक्साइड का नेचर होता है बेसिक, ध्यान रखना, वैसे तो सभी मेटल ऑक्साइड का नेचर बेसिक होता है और नॉन मेटल ऑक्साइड का, नॉन मेटल ऑक्साइड का नेचर एसिडिक होता है, ठीक है, नॉन मेटल ऑक्साइड का नेचर एसिडिक होता है। लेकिन कुछ ऐसे मेटल ऑक्साइड होते हैं, कुछ ऐसे मेटल ऑक्साइड होते हैं जिनका नेचर बेसिक तो होता ही है, साथ में एसिडिक भी होता है, जैसे A L two O three, Z N S O four, नहीं Z N, Z N O, Z N O, ठीक है। तो ये सब जो है ये ऐसे वो हैं, अ, मेटल ऑक्साइड जिनका नेचर बेसिक के साथ साथ क्या होता है, एसिडिक भी होता है, ठीक है। मतलब कहने का मतलब ये है कि अगर इसकी रिएक्शन आप एसिड से करा दो तब भी कर लेगा, मतलब A L C L three plus H two O. इसका रिएक्शन आप बेस से करा दो ये तब भी कर लेगा। क्या बनाएगा, हाँ भाई A L two O three से रिएक्शन करके क्या बनाएगा, ये बनाएगा N A A L O two plus H two O, ये बनाएगा, ठीक है, ठीक है। इसका नाम पता है ना क्या होता है, सोडियम, अ, नहीं नहीं, हाँ सोडियम एल्यूमिनेट, सोडियम एल्यूमिनेट, याद रखना इसका नाम, बहुत अच्छा नाम है ये, ठीक है बच्चों। बाकी कार्बन कंपाउंड सीरीज वगैरह चलो यहीं रोकते हैं आज। अच्छा एक ये पढ़ लेते हैं, 27, क्वेश्चन नंबर 27, what is the transpiration. मैंने बताया था ना, जब प्लांट रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन और ये अपने फूड बनाने का जो सारा काम करता है वो ट्रांसपीरेशन से ही करता है। ये मैंने सिक्स चैप्टर में आपको पढ़ा दिया है, एक बार इसको लिख, ठीक है। फिर ऑटोट्रॉफस न्यूट्रिशन, हेटरोट्रॉफस न्यूट्रिशन, ये भी पढ़ रखा आपने, चलिए ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर हमने 29 तक कर लिया है, ठीक है। आगे क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे और, अ, सेकंड पार्ट में मैं इसको क्या कर दूंगा, खत्म कर दूंगा, ठीक है बच्चों। तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। चलो बाय, ये नोट कर लेना सारा।